करते हैं आपकी worksheet नंबर 125 यानी 125। आज इंग्लिश की worksheet आई है तो आप लोग पहले से अच्छे से लेबल कर लेंगे, क्लास लिख लेंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम और डेट आप लोग लिख लेंगे। लिखा hello kids, hope you are doing good. कैसे हैं बच्चों आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, come let's hear the story of a girl. आइए मैं आपको एक लड़की की स्टोरी सुनाती हूँ। Once it was a rainy day, एक दफ़ा की बात है जब बारिश के दिन थे। My friend Ritu and I went out, यानी मैं और मे-, मेरी दोस्त रितु और मैं बाहर गए। She wore her red raincoat and I took my umbrella, यानी मेरी दोस्त ने लाल रंग का रेनकोट पहना और मैंने अम्ब्रेला लिया। We crossed the river and reached a rose garden, यानी हमने रिवर को क्रॉस करा यानी नदी को क्रॉस करा और एक गुलाब के गार्डन में पहुंच गए, यानी ऐसे गार्डन में जिसमें सिर्फ और सिर्फ गुलाब के फूल थे। देयर वी मीट रोनी, वहाँ हम लोग रोनी से मिले। द रैट एंड रोबो, और उसके बाद हम एक रोबो से मिले और एक चूहे से मिले। The rabbit in the garden, और उसके अलावा एक खरगोश भी गार्डन में था। सडनली, अचानक से, it stopped raining and sun come out after some time. अचानक से बारिश बंद हो गई और सूरज निकल आया कुछ टाइम के बाद। Then we see a beautiful rainbow in the sky, और उसके बाद हमने आसमान में एक खूबसूरत सा रेनबो देखा। We were so happy, हम लोग बहुत खुश हो गए। We played together in the rose garden, और फिर हम लोग एक साथ रोज़ गार्डन में खेलने लगे। अब मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को स्टोरी पसंद आई होगी। देखा कितनी अच्छी स्टोरी थी, लेकिन आपने क्या एक बात नोटिस करी कि इस स्टोरी में हमने जो रेड वर्ड्स है वो सारे आर है, है ना। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जब हम लोग कैपिटल आर बनाते हैं तो उसको हम ऐसे ही बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? सीधी लकीर खींची, यहाँ से गोल करके सर्कल करा और उसके बाद यहाँ से एक लकीर निकाल दी, ठीक है। और आपको बुक्स में भी ऐसे ही मिलेगा। लेकिन जब आप स्मॉल आर बनाते हैं तो स्मॉल आर बनाने का आपका या मेरा दो तरीके होते हैं। एक होता है ऐसे करके हम लोग स्मॉल आर बनाते हैं, या दूसरी तरीके से हम लोग ऐसे स्मॉल आर बनाते हैं, ठीक है। लेकिन जब आप बुक में देखेंगे तो बुक में हमेशा आपको स्मॉल आर इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा।
ठीक है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए, है ना। तो हमें कभी भी कॉपी में इस तरह का स्मॉल are नहीं बनाना होता है। हमें कॉपी पे जो आर बनाना होता है वो बहुत सिंपल है, इस तरह से। जब भी हम स्मॉल are बनाएंगे तो इस तरह से ही बनाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ लिखा है question number second, hope you enjoyed the story. मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग ने स्टोरी को बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा। कम लेट्स रिकॉल इट। चलिए आइए एक बार रिवाइज करते हैं, कुछ क्वेश्चंस को दोहराते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा है what was the colour of Ritu rain coat, यानी रितु के रेन कोट का कलर क्या था। तो आप क्या लिखेंगे, रेड, ठीक है। नेक्स्ट आपका पूछा है what was the name of rat and rabbit, यानी रेड का और रैबिट का क्या नाम था, रोनी एंड रोबो, ठीक है। रेड का क्या नाम था, रोनी, और रैबिट का क्या नाम था, रोबो, ठीक है। आप इसका आंसर भी लिख सकते हैं। अब आगे चलते हैं, यहाँ लिखा है let see the formation of the letter R and trace the letter R using crayons. अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको पहले आर बनाना सिखाया गया है और फिर आपसे कहा गया है कि आप इसको किसी क्रेयॉन से ट्रेस करेंगे, ओके। अब देखिए आप क्या करेंगे, एक क्रेयॉन लेंगे, उसके बाद यहाँ पे डॉट पे ऐसे एक लकीर खींच के इसको ऐसे गोल करके ऐसे कर लेंगे, ठीक है। और इस पर आप लोग ट्रेस ट्रेस करते रहेंगे, बार बार ऐसे ही हाथ फेरते रहेंगे। और अगर आपसे नहीं होता है तो आप मम्मा से कहेंगे कि मम्मा ये डॉट्स लगा दे, वो आपको डॉट्स बना के दे देंगी, फिर आप लोग कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ आपका फोर्थ क्वेश्चन लिखा है come let's colour the all boxes we which have the letter R using red colour and find out the letter form it after colouring all the boxes. अब आपको क्या करना है, ये बॉक्स में जितने भी लेटर्स दिए गए हैं उसमें जहाँ जहाँ आपको आर लेटर दिया गया है उसको आपको लाल कलर से करना है। तो चलिए हम लोग ये काम करते हैं, थोड़ा सा इसको जूम कर लेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। अब आप देखिए ये तो सी है, इसको तो जाने दें, ये क्या है आर, इसको कलर कर लेंगे, आर इसको कलर करेंगे, आर आर, ठीक है। फिर ये ऐसे नहीं करेंगे इसको, फिर टी है, फिर ये आर है, फिर ये एच है, ए है, फिर इसको आर को करेंगे, ठीक है। फिर ये आर है, फिर ये आर है, क्योंकि ये सी है, ये के है, ठीक। इस तरह से आप इसको ये, ये आर है आपके, आप इनको, इनको कलर कर लेंगे। इसके अलावा यहाँ पे देखिए ये बहुत ज़्यादा ब्लर हो रहा है, एक्चुअली ये गलती मेरी नहीं है, ये आपकी worksheet की ही गलती है, क्योंकि देखिए यहाँ बाकी लेटर आपको बिल्कुल साफ दिख रहे हैं, है ना। देखिए क्योंकि ये मेरे हिसाब से कहीं से कट पेस्ट किया गया होगा, इस वजह से ये ऐसा आ रहा है। आप इसके लिए अपने मम्मा से मदद लेंगे, वो आपको लिख के दे देंगी और आप इस तरह से जहाँ जहाँ आर है उस पूरे बॉक्स में आप कलर कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से पूरे बॉक्स को आप कलर करेंगे रेड कलर का, ओके।
कर लेंगे ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ देखिए आपको नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है try to make a beautiful rainbow using play dough look this is how I made it अब आपको क्या करना है, इस तरह से प्ले डो लेना है और उसके बाद बनाना है। प्ले डो किसे कहते हैं, यानी कि आपकी क्ले है ना। तो अब आपको ये कलर की क्लेज लानी है और उसके बाद क्ले को क्या करना है, गोल लंबा लंबा ऐसे फोल्ड कर लेंगे हम लोग, करते हैं ना, उससे रोल रोल बना लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद उसको रोल जब बन जाएगा तो उसको हल्का सा सी शेप दे के एक बड़ा, एक उससे बड़ा, एक उससे बड़ा, इसी तरह से सेम आप लोग बना लेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ आपका लिखा है let us now colour the Phulwari book, Phulwari worksheet number 65 using crayons. अब हम लोग फुलवारी की पेज नंबर 65 को खोलते हैं और उसके अंदर कलर करते हैं, ठीक है। तो चलिए इस काम में भी आप लोग अपने माँ बाप की सहायता ले सकते हैं। चलिए तो आज की वर्कशीट को यही करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.